से आ रही है इरान के संसद के अंदर फायरिंग की खबर सार ने आई है इस फायरिंग में तीन लोगों के घाल होने की भी खबर आ रही है और बताया जा रहा है कि कुछ लोगों को बंधक बना लिया गया है तो बड़ी खबर इरान की संसद से इस वक्त आ रही है जहां पर ती तीन हमलावरों के घुसने की खबर है फारिंग में तीन लोगों के घाल होने की भी खबर बताई जा रही है और जो लोग वहां संसत के अंदर मौजूद थे उनमें से कुछ लोगों को बंधक भी बना लिया गया है तो रान के संसत के अंदर फारिंग की खबर सामने आ रही है और इस फारिंग में तीन लोगों के जखवी होने की भी खबर है जो लोग अंदर संसत के मौजूद थे बताईए जा रहा है जो भी शुरुआती खबर हमें मिल पा रही है उसमें कि जो लोग वहां अंदर मौजू उनमें कुछ लोगों को बंधक भी बना दिया गया है फायरिंग वहाँ पर शुरूप कर दी गई बड़ी खबर इस वक्त के हम आपको बता रहे हैं तुरान से बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर संसत के अंदर फायरिंग कर दी गई है लोग वहाँ पर उस वक्त मौझूद थे कुछ लोगों के जखमी होने की भी खबर यहाँ पर सामने आ रही है कुल तीन लोग बताए जा रहे हैं दिने चोट लगी है महाँ पर और बाकी कुछ लोग जो वहाँ मौझूद थे उन्हें बंधक बनाने की भी कोशिश की गई है और सागर गुपता इस वक्त हमारे संवादाता फोन लाइन पर जूर गया है सागर क्या कुछ ख़बर मिल पा रही है तीन बंधूग धारी इरानी संसर में घुस गए है और दना दन फाइरिंग शुरू कर दी है एक गाड जो संसर के बिलकुल निकास दुआर पर था उसको उसके पैर में भी चोट आई है और जैसे हम अभी बात कर रहे हैं अभी अभी जस्त ये भी खबर आई है कि संसत के प्रतिनिधियों और करमचारियों को बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा है और अभी भी ये तीन बंधूग धारी संसत परिसर के अंदर मौजूद है इसमें दो लोग खायल हो गए हैं अभी अभी ये अपडेट आ रही है दो लोग जखमी हुए हैं सागर लेकिन संसत के अंदर इस तरह से कुछ लोगों का घुश जाना सुरक्षा के लिहास से एक बहुत बड़ी लापरवाही भी कह सकते हैं इसको क्योंकि संसत के अंदर जहां पर पूरे जन प्रतिनिधी मौजूद रहे होंगे वहाँ पर इस तरह से कैसे अक्सेस मिल गयान लोगों को अभी बताने कि संसत अभी सेशन में नहीं है तो अभी बहुत ही कम कर जन प्रतिनिधी अंदर मौजूद है जादातर वहां का स्टाफ मौझूद है तो ये उन्होंने क्या मकसद था क्या ये आतंगवारी घटना है ये लौ एन ओर्डर की घटना है ये अभी पश्ट नहीं हो पार है क्योंकि पहचान नहीं हो पाई है उन तीन बगदुग धारियों की चले बहुत बहुत शुक्रिया सागर इस तमाम जान कारे के लिए ये रहत की बात है कि कम लोग वहां पर मौझूद थे और जैसे ही और जादा अपडेट इस पूरी खबर पर हमें मिलेगी हम अपने दर्शकों तक बहुच आएंगे